हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल स्टैंड BPSC में। दोस्तों आज फिर से मैं आकर ले कर आ चुका हूं practice set नंबर 41। इससे पहले बहुत सारे Practice set, बहुत सारे प्रकाशन का और लगभग 100, मतलब लगभग मुझे लग रहा है कि आप चेक करेंगे प्लेलिस्ट में अलग-अलग जाकर तो आपको अल तीन चार प्लेलिस्ट बना हुआ है, उस प्लेलिस्ट में जाकर सारे Practice set आप लगा सकते हैं, उतना कर लेंगे काफ़ी है। और हालांकि मैं रोज़ रोज़ Practice set करवा ही रहा हूँ, तो आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है और जो इम्पोर्टेंट होगा क्वेश्चन सेट करने में हमें समय लगता है। दोस्तों क्वेश्चन सेट करने में कम से कम एक से डेढ़ घंटे लग जाते हैं। आप मैक्सिमम मान लो कि पचासी से नब्बे मिनट तक क्वेश्चन सेट करने में लग जाता है मुझे। इसलिए आप लोग सेशन को बयां ना करें, फाजुल ना करें, ये आपके मदद के लिए है। आप जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना आपको मदद मिलेगा। और ये Practice set ही नहीं बल्कि जितने ये सिविल कोर्ट के एग्ज़ाम हुए हैं, दस स्टेट का मैं निचोड़ लेकर आया हूँ। ये आप लोगों के लिए बहुत ही मददगार मिलेगा, चाहे peon हो, चाहे clerk हो, चाहे स्टेनो हो, चाहे reader हो। तो अंत तक बने रहेंगे, आपको ज़रूर मदद मिलेगा। चलिए संज्ञा से रिलेटेड मैं क्वेश्चन लेकर आया हूँ और इससे रिलेटेड क्वेश्चन जितने बनेंगे उतने हम देख लेंगे आज हम लोग। चलिए पहला क्वेश्चन है, बहु बहु शब्द का अर्थ क्या है इसमें से क्या राइट आंसर का ऑप्शन है वधु से बहुत, बहुत से वधु, नृत्य से बहुत, उपयोग सभी। इसमें से क्या राइट आंसर होगा? चलिए आज हम आप लोगों को समय भी देंगे, आप लोग चलिए कीजिए क्या राइट आंसर होगा, बताइए लोग क्या राइट आंसर होगा। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बहुत से वधु, यानी आपका बी नंबर का राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, अगला है सुक्ति और एक है तलाबे सवाला सुक्ति, शब्द का अर्थ बताना है इसमें क्या होगा राइट आंसर। ऑप्शन है सूची से बुद्धि, कहावत से सीपी और सूक्ष्म से तीक्ष्ण और लोकोगीत से स्वच्छ। इसमें क्या राइट आंसर होगा? चलिए बताइए क्या राइट आंसर होगा। ऑप्शन आपके सामने है, आपको जवाब देना है क्या राइट आंसर होगा। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा कहावत से सीपी। जिन दोस्तों ने कहावत से सीपी कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है सुर और एक है सुर, शब्द का अर्थ बताना है, इसमें से क्या राइट आंसर होगा। ऑप्शन आपके सामने है संगीत से सूरदास, देवता से अंधा और देवता से सूर्य और देवता से सूरदास। क्या राइट आंसर होगा? अब आप लोग बताइए क्या राइट आंसर होगा। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा देवता से अंधा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है सुमन, सुमन से सुवन और शब्द का अर्थ बताना है। क्या बताना है? सुमन से सुवन शब्द का अर्थ बताना है, इसमें से क्या राइट आंसर होगा। ऑप्शन है पुष्प से हनुमान और पुष्प से पुत्र, पुष्प से जंगल और पुष्प से सुगंधित। इसमें से ही आंसर है, आपको जवाब देना है क्या राइट आंसर होगा।
राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पुष्प से पुत्र। अगला प्रश्न देखिए, अगला है सुधि से सुधि शब्द का युग्म का अर्थ क्या है? सुधि से सुधि शब्द युग्म का अर्थ क्या है? ऑप्शन है स्मरण से अमृत, नदी से समुद्र, विस्मरण से याद और याद से विद्वान। क्या राइट आंसर होगा बताइए, क्या राइट आंसर होगा इसमें से? क्या राइट आंसर होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा याद से विद्वान। अगला प्रश्न देखिए, सर से शर शब्द का अर्थ क्या होगा? सर से शर शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है मस्तक से बाण, संपूर्ण से सरोवर, तालाब से बाण, सूखा से तीर। क्या राइट आंसर होगा इसमें से बताइए लोग। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा तालाब से बाण। अगला प्रश्न देखिए, समान और एक समान, एक समान है और एक सामान है, इसका अर्थ बताना है क्या होगा इसमें से। ऑप्शन है तरह से सामग्री, वस्तु से तरह, सामान से सामग्री, अदद से समान। इसमें से क्या राइट आंसर होगा बताइए, क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? बहुत ही सेशन ज़बरदस्त है, आप लोगों को बस शर्तें अच्छा से कर लेना है। और देखिए जो लोग अगर लाइव करते हैं अच्छा है, लाइव नहीं जुड़ते हैं तो बाद में भी कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हाँ प्रैक्टिस छोड़ना नहीं है आपको, नोट करते रहिएगा, बहुत बेनिफिट मिलेगा आप लोगों को। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों तरह से सामग्री। अगला प्रश्न देखिए, सकल और एक है शकल शब्द का अर्थ बताना है। ऑप्शन है सारा से सूरत, सूरत से सारा, सफल से सारा और इनमें से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा बताइए लोग, क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सारा से सूरत। अगला प्रश्न देखिए, संघ और एक संघ है, इसका अर्थ बताना है क्या होगा। ऑप्शन आपके सामने है, पार्टी से साथ, संगठन से साथ, संगठन से रिश्ता और जुड़ना से साथ। क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर क्या होगा बताइए। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों संगठन से साथ। अगला प्रश्न देखिए, श्रवण से श्रमण शब्द युग्म का अर्थ बताना है, श्रवण और श्रमण है। ऑप्शन देख लीजिए, संन्यास से वैराग्य, कान से सुनना, सुनना बौद्ध संन्यासी, और व्यक्ति से घूमना। इसी में से आपका आंसर छिपा हुआ है, बताना है आपका क्या राइट आंसर होगा। सोचिए लोग, बताइए क्या राइट आंसर होगा। आप लोग बहुत अच्छा जवाब दे रहे हैं, बताइए क्या राइट आंसर होगा। दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सुनना, यानी बौद्ध से सुनना से बौद्ध संन्यासी आपका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, वित्त से वृत्त शब्द युग्म का अर्थ क्या है? वित्त से वृत्त शब्द युग्म का अर्थ क्या है? ऑप्शन है धन से व्यापार, धन से गोलाकार, आर्थिक से घूमना, धन से अनाज, धन से व्यापार, धन से गोलाकार, आर्थिक से घूमना, धन से अनाज। इसमें से क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हो जाएगा धन से गोलाकार। अगला प्रश्न देखिए, वास से बास शब्द युग्म का अर्थ क्या है? वास से बास शब्द युग्म का अर्थ क्या है? ऑप्शन है निवास से गंध, सुगंध से दुर्गंध, वासी से निवासी, सुंदर से बासी। इसमें आंसर है, बताइए क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? जवाब दीजिए लोग, क्या राइट आंसर होगा? दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका निवास से गंध। अगला प्रश्न देखिए, अगला है वारिस से वारिस शब्द युग्म का अर्थ क्या है? वारिस से वारिस शब्द शब्द युग्म का अर्थ क्या है? ऑप्शन है वर्षा से तूफान, वर्षा से बाढ़, वर्ष से सुख और वर्षा से समुद्र। इसी में से आंसर है, बताइए क्या राइट आंसर होगा? छिपा हुआ आंसर को आपको निकाल लेना है। चलिए बताइए लोग क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर क्या होगा बताइए? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वर्षा से समुद्र। अगला प्रश्न, वाद से वाद्य शब्द युग्म का अर्थ क्या है? वाद से वाद्य शब्द युग्म का अर्थ क्या है? ऑप्शन है विनोद से कमजोर, तर्क से बाजार, वादी से प्रतिवादी, तर्क से वितर्क। क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हो जाएगा तर्क से बाजा। अगला प्रश्न, रीति से नीति शब्द युग्म का अर्थ क्या है? रीति से नीति शब्द युग्म का अर्थ क्या है? ऑप्शन है नियम से प्रथा, प्रथा से किनारा, रिवाज से नियम, नियम से तरीका। क्या इसमें से राइट आंसर होगा? राइट आंसर होगा क्या? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका प्रथा से किनारा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है रथ से रति शब्द युग्म का अर्थ क्या है? रथ से रति शब्द युग्म का अर्थ क्या है? ऑप्शन है पुरुष से स्त्री, प्रेमी से प्रेमिका, लीन से प्रेम, संयोग से वियोग। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका लीन से प्रेम। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है जलद से जलज शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? जलद से जलज शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है वर्षा से मेढक, बादल से कमल, बादल से मछली, बादल से कमल। बताइए, इसी में आंसर छिपा हुआ है, आपको जवाब देना है क्या राइट आंसर होगा। सोचिए लोग।
राइट आंसर हो जाएगा आपका बादल से कमल। अगला प्रश्न देखिए, मेल से मैल शब्द युग्म का अर्थ क्या है? मेल से मैल शब्द युग्म का अर्थ क्या है? ऑप्शन है मिलना से गंदगी, गंदगी से मिलना, मेला से मिलना, मिलना से मेला। क्या राइट आंसर होगा बताइए, क्या राइट आंसर होगा? सोचिए लोग। राइट आंसर हो जाएगा आपका मिलना से गंदगी। अगला प्रश्न, भारतीय से भारती शब्द युग्म का अर्थ बताना है। किसका? भारतीय से भारती। ऑप्शन है भारतवासी से सरस्वती, भारतवासी से स्त्री, भारतवासी से पुष्प, भारतवासी से भारत माता। सोचिए क्या राइट आंसर होगा। प्रत्येक क्वेश्चन पर आपको 10 सेकंड का हम समय देंगे। चलिए, your time is start. चलिए 10 सेकंड खत्म हो गया। अब राइट आंसर हम बताते हैं, भारतवासी से सरस्वती। चलिए अगला प्रश्न है, बात से वात शब्द युग्म का अर्थ क्या है? ऑप्शन देख लेते हैं, कथन से बुखार, कथन से तपन, वचन से हवा, कथन से तेज। क्या राइट आंसर होगा? ऑप्शन आपके सामने है, your time is now start. Right answer हो जाएगा वचन से हवा। अगला प्रश्न, बहु से बहु शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन आपके सामने है, बहुत से वधु, वधु से बहुत, नृत्य से बहुत, इनमें से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा बताइए। राइट आंसर हो जाएगा आपका बहुत से वधु। अगला प्रश्न, बध और वृद्ध शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? बध से वृद्ध शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है घायल से बूढ़ा, बंधा हुआ से बूढ़ा, अधेड़ से बूढ़ा, युवा से बूढ़ा। बताइए क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर हो जाएगा आपका बंधा हुआ से बूढ़ा। अगला प्रश्न, प्रतिहार से प्रत्याहार शब्द युग्म का अर्थ क्या है? प्रतिहार से प्रत्याहार शब्द युग्म का अर्थ क्या है? ऑप्शन है नौकर से नौकरानी, द्वारपाल से निवारण, नौकर से मालिक और द्वारपाल से उपाय। इसी में आंसर है, बताइए क्या राइट आंसर होगा।
क्या राइट आंसर होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका द्वारपाल से निवारण। अगला प्रश्न, पास से पास पास से पासर्व शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? पास से पासर्व शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है पास से पीछे, करा से बीच में, बंधन से बगल में और बंधन से ऊपर। इसमें से क्या राइट आंसर होगा बताइए? क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हो जाएगा बंधन से बगल में। अगला प्रश्न, परिणाम से परिमाण शब्द युग्म का अर्थ क्या है? परिणाम से परिमाण शब्द युग्म का अर्थ क्या है? ऑप्शन है नतीजा से दूरी, नतीजा से मात्रा, परीक्षा फल से मात्रा, नतीजा से ऊंचाई। इसमें से क्या राइट आंसर होगा बताइए? राइट आंसर हो जाएगा नतीजा से मात्रा। अगला प्रश्न देखिए, परिमिति से परिमिति शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? परिमिति से परिमिति शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है आकार से सीमा, सीमा से रूप रंग, चरम सीमा से मर्यादा, समिति से विस्मृत। क्या राइट आंसर होगा बताइए? राइट आंसर हो जाएगा चरम सीमा से मर्यादा। अगला प्रश्न, नीरद से नीरज शब्द युग्म का अर्थ क्या है? नीरद से नीरज शब्द युग्म का अर्थ क्या है? ऑप्शन है इंद्र से कमल, नारद से कमल, वीणा से कमल, बादल से कमल। क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हो जाएगा बादल से कमल। अगला प्रश्न, नीर से नीर शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन देख लेते हैं, जल से घोंसला, पतला से घर, निकट से घोंसला, जल से वृक्ष। क्या राइट आंसर होगा बताइए? राइट आंसर जल से घोंसला हो जाएगा। अगला प्रश्न, निशाकर से निशाचर शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? निशाकर से निशाचर शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है रात्रि से पक्षी, रात्रि से उल्लू, चंद्रमा से राक्षस, चंद्रमा से पुष्प। बताइए क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हो जाएगा चंद्रमा से राक्षस। अगला प्रश्न, देव से दैव शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? देव से दैव शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है देवता से देवी, देवता से भाग्य, देवता से राक्षस, देवता से दुर्भाग्य। क्या राइट आंसर होगा?
राइट आंसर होगा देवता से भाग्य। अगला प्रश्न, दूत से दूत शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? दूत से दूत शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है जासूस से कीड़ा क्रीड़ा, प्रतिनिधि से जुआ, कीड़ा से प्रतिनिधि, राजदूत से कंजूस। क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हो जाएगा आपका प्रतिनिधि से जुआ। अगला प्रश्न, दग्ध से दुग्ध शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? दग्ध से दुग्ध शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है श्वेत से दूध, दूध से श्वेत, जला हुआ से दूध और जल से दूध। इसमें से बताना है क्या राइट आंसर होगा, बताइए क्या राइट आंसर होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका जला हुआ से दूध। चलिए अगला प्रश्न, तरणी, एक है तरणी से तरणी शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है सूर्य से नाव, नाव से स्त्री, स्त्री से सूर्य, नाव से सूर्य। क्या राइट आंसर होगा बताइए, क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हो जाएगा आपका नाव से सूर्य। अगला प्रश्न, तनु से एक है उ, दोनों मतलब तारकुन बार्जुन है, ठीक ना। तनु से तनु शब्द युग्म का अर्थ बताना है। तो एक ऑप्शन है मोटा से पुत्र, कृषिकाय से पुत्र, दुबला से पुत्र और पुत्र से दुबला। क्या राइट आंसर होगा बताइए। राइट आंसर हो जाएगा आपका दुबला से पुत्र। अगला प्रश्न, जलद से जलज शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है बादल से कमल, कमल से बादल, मोती से कमल और कमल से मोती। बताइए क्या राइट आंसर होगा, बताइए लोग क्या राइट आंसर होगा। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका बादल से कमल। अगला प्रश्न, छात्र और एक छात्र शब्द युग्म का अर्थ बताना है, बताइए क्या राइट आंसर होगा। ऑप्शन है क्षत्रिय से विद्यार्थी, विद्यार्थी से छत्री, छत्री से विद्यार्थी और विद्यार्थी से क्षत्रिय। राइट आंसर हो जाएगा विद्यार्थी से क्षत्रिय। अगला प्रश्न, गृह से ग्रह शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है तारा से घर, घर से सूर्य, सूर्य से तारा, घर से तारा। क्या राइट आंसर होगा?
राइट आंसर हो जाएगा घर से तारा। अगला प्रश्न, गण से गण्य शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? गण से गण शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है तंत्र से गणना, व्यक्ति से गाने योग्य, लोक से सम्मानजनक, समूह से गिनने योग्य। क्या राइट आंसर होगा बताइए? राइट आंसर हो जाएगा समूह से गिनने योग्य। अगला प्रश्न, कुल एक तारकुन बारजुन वाला फिर आ गया। कुल एक कुल जो है तारकुन और एक कुल है बारजुन से, यानी कुल से कुल शब्द युग्म का अर्थ बताना है। क्या राइट आंसर होगा? ऑप्शन है तट से वंश, वंश से किनारा, वंश से शीतल, किनारा से वंश। क्या इसका अर्थ होगा? क्या अर्थ होगा इसका? राइट आंसर हो जाएगा आपका वंश से क्या होगा? किनारा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है दोस्तों, कटिबंध, कटिबंध से कटिबद्ध दिया है, शब्द युग्म का अर्थ बताना है आपको। ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन देख लेते हैं। कमर से तत्पर, बांध से सौगंध, कमर बंध से तत्पर, बंधा हुआ से संकल्प। क्या राइट आंसर होगा? क्या राइट आंसर होगा बताइए? राइट आंसर हो जाएगा कमर बंद से तत्पर। अगला प्रश्न, आसन से आसन शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? आसन से आसन शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है बैठना से संकट, बैठना से निकट, बैठने की जगह विपत्ति, बैठने के वस्तु निकट। इसमें से क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर बैठने के वस्तु निकट होती है। अगला प्रश्न, आर्त है और एक आर्द्र है, एक आर्त है और एक आर्द्र है, शब्द युग्म का इसका अर्थ बताना है। ऑप्शन है आपके सामने, चीखना से सूखा, दुखी से गीला, करहाना से वर्षा, पीरा से चटक। बताइए इसमें से क्या राइट आंसर होगा? सोच समझ कर जवाब दीजिए लोग, इसको नोट करते रहना है। नोट नहीं कीजिएगा तो फिर दिक्कत होगा। उसके लिए आपको अगर नोट नहीं करते हैं तो दो से तीन बार वीडियो देखना पड़ेगा हफ्ते में, क्योंकि सात दिनों बाद हमारा माइंड डिलीट हो जाता है। राइट आंसर हो जाएगा दुखी से गीला। अगला प्रश्न, आभरण से आमरण शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है भरपेट से हड़ताल, भरापुरा से अनशन, आभूषण से मरण तक, आभूषण से मृत्यु के निकट। क्या राइट आंसर होगा इसमें से?
राइट आंसर हो जाएगा आभूषण से मरण तक। अगला प्रश्न, आदि से आदि शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है आरंभ से अभ्यस्त, अभ्यस्त से आरंभ, आरंभ से अंत, अंत से प्रारंभ। इसमें से क्या राइट आंसर होगा बताइए। राइट आंसर हो जाएगा आरंभ से अभ्यस्त। अगला प्रश्न, अवस्था से आयु शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है जीवन का भाग से संपूर्ण जीवन काल, उसके बाद है संपूर्ण जीवन से काल, अकाल से जीवन का भाग, उसके बाद है इनमें से कोई नहीं, उसके बाद है ए और बी दोनों सही। क्या राइट आंसर होगा बताइए। राइट आंसर हो जाएगा आपका ए और बी दोनों। अगला प्रश्न, अली से आली शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? अली से आली शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है भौरा से सखी, सखी से भौरा, भौरा से कली और कली से भौरा। बताइए क्या राइट आंसर होगा इसमें से। राइट आंसर हो जाएगा भौरा से सखी। अगला प्रश्न देखिए, अंबुज से अम्बुधि शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? अंबुज से अम्बुधि शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है पानी से तालाब, कमल से सागर, बादल से बिजली, समुद्र से कमल। क्या राइट आंसर होगा बताइए। राइट आंसर हो जाएगा कमल से सागर। अगला प्रश्न, अमित से अमित शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? कंफ्यूजन नहीं करना है, एक अमित हारसिन से है और एक दीर्घिन से है, बताइए। ऑप्शन है बहुत से शत्रु, महान से करवा, कठिन से मधुर या विशाल से शत्रु। एक अमित का मतलब क्या होगा और एक अमित का मतलब क्या होगा बताइए। राइट आंसर हो जाएगा बहुत, एक हारसिन वाले अमित का मतलब बहुत और एक अमित दीर्घिन वाले मतलब का शत्रु। अगला प्रश्न, अपकार से उपकार शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है भलाई से अपकार का मतलब भलाई क्या होगा? इसमें ऑप्शन दे दिया है भलाई बुराई, बुराई भलाई, अच्छाई बुराई और बुराई से अच्छाई। बताइए इसमें से क्या राइट आंसर होगा।
राइट आंसर हो जाएगा आपका अपकार का मतलब बुराई और उपकार का मतलब भलाई। अगला प्रश्न, अनल से अनिल शब्द युग्म का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है पानी से हवा, हवा से पानी, पानी आग, आग हवा। बताइए अनल का मतलब क्या होगा, अनिल का मतलब क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा अनल मिस आग और अनिल मिस हवा। तो दोस्तों आज का हमारा सेशन यही समाप्त हो, होता है। मिलेंगे हम लोग फिर कल इसी समय पर। आप लोग अपना ख्याल रखें, पढ़ाई कीजिए। और देखिए ज़िंदगी में क्या है यार, एजुकेशन हम लोग इसलिए प्राप्त करते हैं ताकि हमें बोलने की कैपेसिटी, हम किसी के बातों को समझ जाएं। रियल एजुकेशन का मतलब यही होता है। नौकरी देखो तो एक जीवन यापन के लिए किया जाता है, लेकिन आप पढ़ रहे हैं और आप नहीं जान, आपको बात करने का शैली पता नहीं है, किसी से कैसे बात करना है। ज़िंदगी में बहुत सारे और भी इस पढ़ाई के अलावा भी और भी दुनिया है जो किताबों से नहीं मिलता है। मैं बार बार बोलता हूँ, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आप अपने वातावरण से सीखते हैं, बाहर की दुनिया से सीखते हैं। उन सब चीज़ों को भी देखकर लाइफ में आगे बढ़ना है। गलत क्या है, सही क्या है, उन सब चीज़ों को भी ध्यान रखिए। और firstly you have to respect your parents. सबसे पहले ज़रूरी है कि आप पढ़ाई के साथ साथ अपने पेरेंट का रिस्पेक्ट करें। अगर ये आपके पास नहीं है तो कुछ भी नहीं है। ठीक है दोस्तों, मिलेंगे हम लोग। Take care, bye bye. Channel पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।